नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो द Hindu का editorial जो सुबह में आना था, आज किसी काम के वजह से आई वाज, मुझे कुछ दूसरा काम भी था इसलिए मैंने अपलोड नहीं किया था, सॉरी उसके लिए, बट I will try कि कल से ये सुबह सुबह हो जाए। तो चलिए देख लेते हैं आज के इंपॉर्टेंट editorials कौन से थे जहाँ से हमें कुछ मटेरियल मिल जाए अपने आंसर राइटिंग के लिए। आज का डेट है मंडे, आज डे है मंडे और आज का डेट है इलेवेंथ में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन, लेट्स बिगिन। तो सबसे पहला जो editorial है इसमें अभी वाला जो केस हुआ है माइग्रेंट वर्कर्स उनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। तो उस पे ही लिखा हुआ है ये क्या गलती हुई है गवर्नमेंट से, कहाँ कहाँ पे क्या क्या क्वेश्चन, क्या क्या स्टेप्स लेने चाहिए थे, क्या क्या सॉल्यूशन प्रोवाइड करना चाहिए था, इस चीज़ को राइटर ने मेंशन किया है। तो आज से जो हम ये वाला सीरीज़ करेंगे, हमारा mains boosters discussion series जो करेंगे, इसमें हम उसी तरीके से देखेंगे जैसे कि मैगजीन्स में भी होता है, काफ़ी सारे मैगजीन्स में वाई न्यूज़ इश्यूज इन्वॉल्व और वे फॉरवर्ड होता है, उसी तरीके से देखेंगे ताकि आप जब पढ़ें, जब खुद से हैबिचुएट होने लगे, आप खुद से पढ़ने लगे तो आपको पता चले कि अच्छा ये इशू है और इसके प्रॉब्लम को बताया गया है नेक्स्ट पैराग्राफ्स में और लास्ट में इसका आंसर रहता है, सॉल्यूशन रहता है, आपको आदत लग जाएगी उसी तरीके से पढ़ने की भी। तो हम उसी तरीके से इसको देखेंगे। सबसे पहला जो टॉपिक है ये tragedy on the tracks on the killing of sixteen migrant workers ये था। तो ये न्यूज़ में क्यों था? अभी क्या हुआ है कि सोलह बॉडीज़ रेलवे ट्रैक में मिली हैं महाराष्ट्र में और ये, ये न्यूज़ में आ गया था क्योंकि माइग्रेंट वर्कर्स आ रहे हैं और उनको जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसके वजह से वो, जैसे कि वहाँ पे प्रॉब्लम ये आ रही थी कि पुलिस ये नहीं बोलते हैं कि कोई सॉल्यूशन नहीं देते हैं, जाओ जाओ घर के अंदर जाओ, और उसका उसके आगे कोई सॉल्यूशन नहीं दे पा रही है पुलिस भी, क्योंकि ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है कि माइग्रेंट वर्कर्स को कैसे पहुँचाएँ वापस उनके घर, ये सब अभी इशू चल ही रहा है। बट इसको काम इसके लिए सॉल्यूशन तो स्टार्ट हो गया, काम करने लगे हैं गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट मिल के, बट स्टिल अभी तक का प्रॉब्लम यही था। तो ऐसे हुआ था कि माइग्रेंट वर्कर्स वहाँ से जब ट्रांसफर हो रहे थे, माइग्रेट हो रहे थे, अपने वापस अपने घर आ रहे थे, तो उन्हीं उसी बीच में कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से उनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। तो यही इसी चीज़ को राइटर्स ने, राइटर ने यहाँ पे मेंशन किया है, इशूज़ बताया है कि सेंटर की जो इनेबिलिटी है कि वो लोग एकदम अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं कि लॉकडाउन जो हम एक्सटेंड करे जा रहे हैं तो इसका एक तो इसको इसका पर्पोज नहीं बता रहे, पर्पस नहीं बता रहे हैं, प्लस इसकी जो प्रोटोकॉल है ये भी अच्छे तरीके से कम्युनिकेट नहीं हो पा रहा है, नहीं पता चल पा रहा है। तो इसके वजह से क्या होगा, डेफिनेटली हार्डशिप आएगी, लोगों को नहीं समझ में आ रहा है, जिन लोगों को वापस जाना है वो सब नहीं समझ में आ रहा, बहुत सारी जो एक्टिविटीज़ है वो क्रिपल्ड हो चुकी है। तो ये चीज़ बोला जाता है। यहाँ पे एक प्रॉब्लम तो ये बता दिया गया कि गवर्नमेंट की इनेबिलिटी है to clearly communicate to public and state the purpose and protocol of lockdown, lockdown every step of the way, ठीक है। दूसरा प्रॉब्लम ये बता रहा जा रहा है कि गवर्नेंस की भी फेलियर है।
जो स्टेट्स हैं उनके गवर्नेंस में भी फेलियर है और ये या तो उनके लैक ऑफ कैपेसिटी की वजह से या तो इनकम्पिटेंस के वजह से राइटर बता रहे हैं कि ये प्रॉब्लम आ रही है। फिर क्या हो रहा है कि जैसे जाना भी है इस स्टेट से दूसरे स्टेट माइग्रेट भी करना है तो दूसरा प्रॉब्लम्स भी आ रहा है, जैसे कि पेपर वर्क चाहिए, फिर ह्यूज कॉस्ट चाहिए, जिसके वजह से क्या होता है कि सिटीजन्स लोग भी बहुत डिफ़िकल्टी फेस करते हैं और मूव नहीं कर पाते हैं। फिर इसमें और भी दूसरा इशू है कि स्टेट भी अपने तरीके से डिस्क्रिशन डिस्क्रिशन है उसका, वो अपने तरीके से डायरेक्शंस देंगे, आर्बिट्री हो जाते हैं बहुत बार, और कोर्ट्स भी इंटरवीन किए लेकिन ऐसे नहीं कि कुछ मतलब अच्छा इफ़ेक्ट आ पाए। फिर ये देख रहे हैं कि क्या हो रहा है कि सेंट, तो यहाँ पे डायरेक्टर अब ये बोल रहे हैं कि इससे अच्छा क्या होता है, इससे अच्छा ये होता कि सेंटर वर्क करता है स्टेट के साथ, एक स्ट्रैटेजी होती है जिसको सपोर्ट किया जाता, और क्या करते ये लोग कि जो भी स्टे करना चाह रहा है उसको वहीं पे स्टे करने के लिए फैसिलिटी प्रोवाइड करनी चाहिए थी, या तो जो मूव करना चाह रहा है, जो भी माइग्रेंट वर्कर मूव करना चाह रहे हैं उनको भी मूव कराया जाता, लेकिन एक ऑर्डरली बेसिस पे, एक ऑर्डरली मैनर पे, ऐसे नहीं कि निकल जाओ और बहुत सारी दिक्कतें आएंगी ना, हंगर का दिक्कत आएगा, बहुत सारे डिजीज़ का भी, बहुत लोग निकले एक ही साथ में, तो अगर है कोरोना का प्रेजेंस तो वो फैलेगा। तो ये सब चीज़ों को अच्छे से स्टेट और जो सेंटर है उसको अच्छे से वर्कआउट करना चाहिए था, एक स्ट्रैटेजी के तहत उसको सपोर्ट करके आगे लेना चाहिए था, ठीक है। अब आगे क्या बोलते हैं ये जो राइटर हैं आगे वे फॉरवर्ड बताते हैं, वो बताते हैं कि एक ऑनेस्ट और ओपन कम्युनिकेशन हो, कम्युनिकेशन होना चाहिए था स्टेट गवर्नमेंट और सिटीजन्स के बीच में, और जो भी टफ मेजर्स हैं लेकिन इसेंशियल हैं तो वो लेने चाहिए, जो भी हमारे, जिनको हम हमारे केयर की ज़रूरत है उसकी केयर गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को करनी ही चाहिए, ठीक है। और ऐसे जो ट्रेजेडी हो जाते हैं उसको बचाना चाहिए, उससे बचना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट को भी और सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो यही आपको पता चल गया कि इशूज़ क्या क्या इन्वॉल्व है माइग्रेंट वर्कर्स के केस में, जब मूविंग हो रही है, मूविंग की बात हो रही है तो क्या क्या इशूज़ हो गए और आपको पता चल गया कि इसका सॉल्यूशन क्या है। चलिए नेक्स्ट, अब से क्या करेंगे ना कि क्वेश्चन भी डाल दिया करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि इस पर क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं और क्या लिखना है, ये आप खुद से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और असेसमेंट के लिए आप टेलीग्राम चैनल पे अपना आंसर भी स्कैन करके भेज सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, coming to terms on India refusing to admit community transmission. तो अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, ये न्यूज़ में क्यों आ गया था, इस ये न्यूज़ में इसलिए आ गया था कि हेल्थ, हेल्थ मिनिस्ट्री जो है ये बोल रहे हैं कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन जो है ये बहुत लिमिटेड है यहाँ पे। इनका ये कहना है कि यहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है केसेस, ठीक है। और आईसीएमआर जो है, Indian Council of Medical Research, ये भी बोल रहे हैं कि the virus had not spread to the community. Health minister said India's virus spread had not gone to stage 3, ठीक है। ये लोग भी बोल रहे हैं कि अभी कम्युनिटी स्प्रेडिंग नहीं हो रही है। चलिए अब राइटर ने यहाँ पे इश्यूज़ क्या क्या बताए हैं। तो सबसे पहला तो इंडिया इसको रिफ्यूज़ क्यों कर रहा है, इंडिया रिफ्यूज़ कर रहा है कम्युनिटी स्प्रेड को क्योंकि यहाँ पे कंपल्सन टू एक्सपैंड टेस्टिंग, ये इंडिया की कैपेसिटी इतने जो हमारे यहाँ पॉपुलेशन है, इंडिया के पास इतनी कैपेसिटी नहीं है फॉर द टाइम बीइंग कि वो इतने number of huge number of test कर सके, रोज़ दिन पे कर सके। तो इंडिया को नहीं पता चल रहा है जो भी कम्युनिटी ट्रांसमिशन है ये किस स्टेज पे है, ये इंडिया को नहीं पता चल रहा है। But there is no reason how to continue being in denial, the erode this erodes public trust. देखिए ट्रांसमिशन हो रही है लेकिन गवर्नमेंट नहीं बताएगी, तो ये वही वाला केस हो गया कि वर्ल्ड डब्ल्यू एच ओ भी वेट कर रहा था कि लोग पैनिक हो जाएंगे तो इसको पैंडमिक नहीं बोलना है। फाइनली वर्ल्ड डब्ल्यू एच ओ को भी बोलना ही पड़ा कि पैंडमिक है, लेकिन तब तक बहुत ज़्यादा केस बहुत ज़्यादा डिले हो चुका था, है ना। तो यहाँ पे यही हो रहा है कि गवर्नमेंट नहीं बता रही है कि हम, हम इनकम्पिटेंट हैं, हम नहीं फिर हम नहीं टेस्ट कर पा रहे हैं पर डे सारे पॉपुलेशन का, और टेस्ट के थ्रू हम नहीं बता पा रहे हैं कि क्या स्टेज है, क्या कितना फैल चुका है। गवर्नमेंट सीधे से बोल रही है कि नहीं ऐसा नहीं हुआ है, अपनी इनकेपेबिलिटी अपनी इनेबिलिटी को नहीं बता रही है। तो इससे क्या होगा, इससे पब्लिक डिस्ट्रस्ट, पब्लिक का जो ट्रस्ट है गवर्नमेंट पे वो खो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि क्या होगा कि हम लोग को लगेगा कि हम लोग सेफ़ हैं, लेकिन यहाँ पे कंडीशन कुछ और ही रहता है और तुरंत से पता चलता है कि आज इतना केसेस था और कुछ एक ही दिन में दो हज़ार, तीन हज़ार ऐसे केसेस बढ़ गए। तो ये कहीं ना कहीं है इसका रीज़न कि कम्युनिटी ट्रांसमिशन है, लेकिन गवर्नमेंट इस चीज़ को आउट नहीं कर रही है कि हम फेल हैं, अपने, अपने अटेम्प्ट्स में हम फेल हैं। फिर डिसीज़न हुआ ये है कि स्टडी कराई जाएगी 75 हॉट हॉटस्पॉट डिस्ट्रिक्ट में कि कम्युनिटी स्प्रेड है, ये इसको कंफर्म किया जाएगा। फिर जो भी प्रोपोर्शन है, जो भी है उनको फिर से क्वारंटीन एंड जो भी प्रोसीजर होता है वो किया जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं हम कि क्या राइटर क्या लिखते हैं। फिर राइटर क्या लिखते हैं कि और भी यहाँ पे इश्यूज़ है, और, और भी इश्यूज़ ये है कि यहाँ पे अवेलेबिलिटी नहीं है रिलायबल रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट की, ठीक है, जिसके वजह से भी स्टडी जो है वो एक महीना डिले हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे जो हमारे यहाँ जो रैपिड एंटीबॉडी टेस्ट होना चाहिए वो भी नहीं है, उसके जगह पे गवर्नमेंट क्या यूज़ कर रही है, एलाइजा टेस्ट यूज़ कर रही है। तो इसमें क्या होता है कि ये टाइम ले लेता है और जिसके वजह से टाइम ले लेता है, एक तो पहले से इन्फेक्टेड पीपल और उसके बाद कांटेक्ट में आए हुए पीपल, तो ये बहुत ज़्यादा खिंच जाएगा और इसका रिजल्ट आते आते भी बहुत देरी हो जाती है, जिसके वजह से केसेस भी मिस होने के चांसेस होते हैं। यही राइटर ने बताया है कि एक तो हमारे सबसे पहले तो यहाँ पे प्रॉब्लम हमने देख लिया कि टेस्टिंग नहीं हो पा रही है क्योंकि हमारे पास उतना, उतना नहीं है हमारे पास सोर्स कि हम डेली के बेसिस पे ये जो कम्युनिटी टेस्टिंग है वो कर पाएँ। फिर अगर कर भी पाते हैं हम तो हम क्या कर रहे हैं कि हमारे पास रैपिड वाली एंटीबॉडी टेस्ट नहीं है। अगर है मतलब जैसे कि एलिजा टेस्ट हम करवा, कर सकते हैं एंटीबॉडी टेस्ट के लिए तो इसमें भी क्या है कि एक तो इसकी रिजल्ट देर देर से आएगी, प्लस ये जो कवरेज है इसको रिफाइन करते करते भी बहुत टाइम लग जाएगा और मिस हो जाते हैं, लोग मिस हो जाते हैं, जो भी रिसेंट इन्फेक्टेड लोग हैं ये मिस हो जाएंगे, तो इससे भी कोई आउटपुट निकलेगा नहीं, नहीं पता चल पाएगा कम्युनिटी ट्रांसमिशन का। तो इसमें अब राइटर वे फॉरवर्ड क्या देते हैं, वो बोलते हैं कि जो भी सर्वे है उसको स्टेट के साथ कोलैबोरेट करके करना चाहिए और रैंडमली टेस्ट होना चाहिए थर्टी थाउजेंड पीपल का। Meanwhile, states should continue with strict containment and mitigation measures acting on assumption that virus has indeed spread in the community. ठीक है, तो ये तो एक है कि दोनों को मिल के टेस्टिंग करवानी चाहिए, करनी चाहिए, रैंडमली टेस्टिंग करनी चाहिए और बहुत सारे नंबर ऑफ पीपल को इंक्लूड करना चाहिए क्योंकि स्टेट और सेंटर दोनों मिल के करना है। दूसरा ये बोल रहा है कि स्टेट लोगों को, स्टेट्स, स्टेट गवर्नमेंट को भी क्या करना है कि ऐसे एक्ट करना है, ऐसे एक्ट करना है कि हमारे कम्युनिटी में ऑलरेडी आ गया है, ये कम्युनिटी स्प्रेड हो चुका है ये कोविड का, तो इसको कैसे हम कंटेन करें, कैसे इसको हम मिटी, इसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढें इस तरीके से। नहीं भी अगर फैला है तो कोई बात नहीं, बट आपको एक्ट करना है कि आप बहुत ग्रेव सिचुएशन में हैं और आपको उस तरीके से अपने आप को कॉम्पिटेंट बनाना है और प्रॉब्लम, प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढना है, ऐसा राइटर बोल रहे हैं इस आर्टिकल में। ठीक है, तो आज हम दो ही editorial को देखेंगे। लीड हमने नहीं लिया जिसको हम कवर कर लेंगे किसी एक दिन। अच्छा खा अच्छा लीड आज का, आज के पेपर में जो लीड था वो बहुत अच्छा था, लेकिन वही यूके में, यूके का अलग सिनेरियो कोविड वाला और फिर इंडिया का बहुत बहुत लंबा सा था, उसको एक अलग से वीडियो में हम अच्छे से कवर करेंगे, दोनों को कंपैरेटिव स्टडी करके कर लेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, यही दो editorial को डिस्कस कर लिए हैं। कल से हम कोशिश करेंगे क्वेश्चन भी लेके आए, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए और अगर आपको ठीक लगता है कि शेयर करना चाहिए तो शेयर भी कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।